दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में rpsc के द्वारा निकाली गई 2018 के अंदर 1832 कृषि पर्यवेक्षकों की। हालांकि इनकी 2019 में हाई कोर्ट के अंदर ये मामला चला गया था, लेकिन अब इसकी जो सुनवाई है हाई कोर्ट ने क्लियर कर दी है और कहा है कि 1832 कृषि पर्यवेक्षकों को पद पर नियुक्ति के निर्देश यहाँ पे दे दिए हैं। बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट ने प्रदेश में टीडी के हमले को देखते हुए यहाँ 1832 कृषि पर्यवेक्षकों के पदों पर सशर्त नियुक्ति देने के निर्देश यहाँ पे दिए हैं। यह नियुक्ति कोर्ट में विचाराधीन याचिका के अंतिम निर्णय के अधीन रहेगी और इसका उल्लेख नियुक्ति पत्र में भी यहाँ पे किया जाएगा। न्यायाधीश अरुण भंसाली ने याचिकाकर्ता भरतलाल मालवीय सहित अन्य द्वारा दायर याचिकाओं के में राज्य सरकार की ओर से नियुक्ति पर लगी रोक को हटाने के लिए प्रार्थना पत्र को निस्तारित करते हुए कहा कि टीडी हमले को देखते हुए यह समय की जरूरत है कि कृषि पर्यवेक्षकों की नियुक्ति यहाँ पे जिस पे रोक लगी थी हाईकोर्ट के द्वारा, उस रोक को हटाया जाए। और हाईकोर्ट ने 24 अक्टूबर 2019 को कृषि पर्यवेक्षकों की नियुक्ति देने पर रोक यहाँ पे लगा दी थी। जिस प्रकार से आप लोग देख पा रहे हैं 2018 के अंदर ये भर्ती निकली थी rpsc के द्वारा 1832 पदों पे कृषि पर्यवेक्षक पद के लिए निकाली गई थी और अक्टूबर 2019 को यहाँ पे हाई कोर्ट के द्वारा यहाँ पे इस नियुक्ति को रोक दी गई थी। और राज्य सरकार की कृषि पर्यवेक्षकों की भर्ती के लिए 25 मई 2018 को विज्ञप्ति प्रकाशित की गई थी, जो इससे पहले मैं आपको बात कर रहा था। इसमें अतिरिक्त टीएसपी एरिया को शामिल किया गया, लेकिन सरकार ने टीएसपी एरिया के आरक्षण प्रावधानों को लागू नहीं किया गया। इससे इस एरिया में रहने वाले लोगों को कम पदों पर यहाँ पे नियुक्ति मिल पाएगी। तो ये अपने पास में थी आज की लेटेस्ट 1832 कृषि पर्यवेक्षकों को यहाँ पे नियुक्ति देने के लिए हाई कोर्ट से ऑर्डर आ चुका है। हाई कोर्ट से जो इस पे स्टे लगा हुआ था वो हट चुका है और यहाँ पे जल्द ही 1832 कृषि पर्यवेक्षकों को जो rpsc के द्वारा 2018 के अंदर करवाई गई थी उस भर्ती को यहाँ पे हरी झंडी मिल गई है और जल्द इनको यहाँ पे नियुक्ति दे दी जाएगी। तो ये आज की डिस्कस थी। मैं आशा करता हूँ आपको डिस्कस काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ऐसे वीडियोज़ काफ़ी अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। Thank you.